इनेलो नेता AjayChautala को party से बाहर निकालने पर भड़के DigvijayaChautala. इनेलो नेता AjayChautala को party से बाहर निकालने पर अजय सिंह के बेटे और इनसो राष्ट्रीय अध्यक्ष दिग्विजय सिंह चौटाला ने party के नेताओं पर जमकर हमला बोला। उन्होंने AjayChautala को party से बाहर निकालने पर party की कार्यप्रणाली पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा कि अजय सिंह को बर्खास्त करने वाले खत में ओम प्रकाश चौटाला के हस्ताक्षर नहीं हैं, वह फर्जी हैं और सभी खत फर्जी हैं।
चौटाला को भी party से बाहर निकाल दिया गया है, क्या कहेंगे?
इससे ज़्यादा अनफॉर्चुनेट क्या होगा कि झूठ की कितनी बड़ी बुनियाद खड़ी करने की कोशिश की जा रही है। आज ये झूठ का माउंट एवरेस्ट बनाने का काम इन लोगों ने किया। जो चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी 12 तारीख तक उनके माध्यम से ये लोग ये कह रहे थे कि हम उनसे मिलके आए हैं, वो कह रहे हैं कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। 12 के बाद 13 को वो किसी से मिल नहीं सकते थे क्योंकि वो वापस गए हैं जेल में, और ये तो रिकॉर्ड भी कहता है वो किसी से मिले नहीं है। और 14 की सुबह जो कि आज है, वो ये लेटर दिखा रहे हैं कि हमने इनको बाहर निकाल दिया। तो, तो ये this is a clear cut case of conspiracy. एक party के अंदर इतनी गहरी साजिश, कुछ 4 या 5 लोग चंडीगढ़ में बैठ करके और एक स्क्रिप्ट लिखी जा रही है। ये तो हमें कल रात को पता चल गया था। मैंने आपको, अ, कुछ लोगों को तो सूचित भी किया कल रात को कि ये होने जा रहा है। मेरी बात पे आप यकीन कीजिए, क्योंकि उस लेटर को जब चंडीगढ़ ऑफिस में बनाया गया तो मुझे हमारे भी सोर्सेज हैं, उनने हमें खबर दे दी थी कि, अ, अ, एलो, अ, लीडर ऑफ अपोजिशन के कहने पे ये लेटर बन चुके हैं और अब ये प्रिंट हो जाएंगे और ऑटोमेटेड मोहर लग जाती है। आजकल सिग्नेचर की किसी की आवश्यकता नहीं पड़ती, वो तो सिग्नेचर तो पुराने कॉपी होकर के वैसे ही नजर आते हैं।
तो क्या आपका मानना है कि सिग्नेचर फर्जी है?
सिग्नेचर नहीं, सारा ही कुछ फर्जी है, लेटर भी फर्जी है। इनकी नीयत और नीति स-, स-, ठीक नहीं है, और नीयत और नीति जब किसी की व्यक्ति की ठीक नहीं होती तो फिर अंदाजमन 17 तारीख को आप देखेंगे जब लाखों लोग वहाँ जुटेंगे, जींद के अंदर कार्यकर्ता जुटेंगे, वो फैसला करेंगे। चौ-, चौधरी अजय सिंह चौटाला जी ने बिल्कुल ठीक कहा कि party का फैसला कार्यकर्ता करेंगे, नेता नहीं या व्यक्ति विशेष नहीं कर सकते और ना ही उनको, उनको करने देंगे।
चार
आप इसे फैक्चुअली पूछ रहा हूं कि 12 तारीख तक जब इन्हीं के लोग कह रहे थे सब ठीक है, या तो ये झूठ बोल रहे थे या तो ये लेटर 12 तारीख से पहले चौटाला साहब ने जारी किया है।
अब लिखा
मगर जब 12 तारीख तक ये कह रहे थे कि सब कुछ ठीक है, 13 तारीख को मिल नहीं सकते थे, 14 तारीख को ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई, तो ये लेटर कहां से आया?
तो क्या चैलेंज करेंगे इन लेटर्स का?
दिग्विजय जी, लास्ट सवाल।
चैलेंज क्या करने की जरूरत है? चैलेंज को ये कोर्ट के अंदर थोड़ी मामला।
दिग्विजय जी, अब तक जो फैसले लिए थे आपके निष्कासन का हो रहा है, आप मानते हैं सारा ओम प्रकाश चौटाला जी के बिना सहमति के?
प्रधान
ये आर एस चौधरी एक व्यक्ति हमारी party के सीनियर नेता हैं, हम उनकी इज्जत करते हैं, उम्र में बहुत बड़े हैं, मगर वो बहुत गहरे साजिश करता है, उनकी लैंग्वेज है। कल रात को ये जो अजय सिंह चौटाला जी के नाम पे लेटर बना, ये भी उन्हीं के हाथों से लिखा हुआ, टाइप हुआ हुआ लेटर है, और जो सिग्नेचर्स हैं वो ऑटोमेटेड सिग्नेचर्स आजकल कोई किसी के भी लगा सकता
आपके हिसाब से इन सारी बातों को चौटाला साहब को अंधेरे में रखा जा रहा है?
है। चौटाला साहब को बाद में बताया जा रहा है, क्योंकि जब हम 17 तारीख को उनसे मिले थे उनको ये भी नहीं पता था कि हमारी सस्पेंशन हो चुकी है उनके नाम से, तो टर्मिनेशन का भी उनको ऐसे नहीं पता होगा।
फैसले
में रहेंगे।
बताओ कैसी बात कर रहे हो आप, party में तो हम हैं, party में हम हैं, हम थे और हम रहेंगे। और मैं ये कहता हूं कि हम party से निकालने वाले लोग नहीं हैं किसी को, हम party के साथ जोड़ने वाले लोग हैं। आज राजनीति, आज राजनीति जरूरी बात जो समझने की है, आज प्रयास ये हुए मुझ पर भी, दुष्यंत पर भी, डराकर धमकाकर जो कुछ लोगों के नेचर हैं कि इनको दबा लिया जाए, बट हम 21वीं सदी के नौजवान हैं और जिस पीढ़ी के साथ हम कदम आगे बढ़ा रहे हैं वो पीढ़ी भी इस तरह के स्वभाव को पसंद नहीं करती। आज राजनीति में विनम्रता का स्वभाव है, आज राजनीति के अंदर लोगों को जोड़ने का स्वभाव है। आज ये डांटने का, जूते निकालने का, गोली चलाने का जो समय है वो राजनीति से जा चुका है। आज राजनीति जो है वो सबको प्यार करने की है, एक दूसरे के साथ मिल करके सकारात्मक सोच पैदा करने की है। और जो सकारात्मक होगा, आपने देखा, वही आगे बढ़ेगा। जो इस तरह की सोच वाला है वो कहीं ना कहीं कोसों दूर चला जाएगा। और ये फ्रस्ट्रेशन है अजय सिंह चौटाला के जो प्रेम है उनके प्रति जनता के अंदर, उनके जो प्रति मोह है उसको देख करके फ्रस्ट्रेशन है कि ये जो अपने आप को जो है ना top of the line leaders मानते थे, आज सारे चंडीगढ़ में अकेले बैठ करके प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये कह रहे हैं कि हमने ये लेटर जारी कर दिए, ये कर दिया, हमने party के लिए ये किया। ये तो सत्रह तारीख को तय होगा कि इंडियन नेशनल लोकदल में कौन है और कांग्रेस party में कौन है।
आप या दुष्यंत, उन्होंने party को बिखेर
मैं अभय सिंह चौटाला जी शायद भूल गए, उनकी यादाश्त कमजोर हो गई या इन लोगों ने जो साथ रहने वाले हैं इन्होंने उनकी यादाश्त पर पानी फेर दिया। अभय सिंह चौटाला जी को शायद याद ना हो, जिस चुनाव को जीतने की वो बड़ी बड़ी हुंकार भर रहे थे आज मीडिया के सामने, उस चुनाव में डोर टू डोर तकरीबन ग्यारह गांव में तो मैं घूमा हूँ, स्वयं एक जोन में दुष्यंत जी घूमे हैं और मेरे पिताजी ने एक महीना सब कुछ छोड़ करके उस चुनाव के लिए कैंपेन किया। तो वो कोई एहसान नहीं कर रहे हैं।
आज निष्कासन हुआ है जो क्या माना जाए उसको कि जींद के लिए जो बैठक बुलाई गई उसको देखते हुए किया
नेचुरली किया गया है, क्योंकि एक जहां भी अजय सिंह जी जा रहे हैं वहां पर 80-90 परसेंट party खड़ी हो रही है साथ आकर, और 10 परसेंट जो बची हुई है वो सिर्फ इस बात के लिए बची हुई है कि हम चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी का जो निर्देश होगा उसको मानेंगे। अब वो स्पष्ट हो गया कि चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी को भी सुपरसीड करने का काम लीडर ऑफ अपोजिशन ने कर दिया party को हाईजैक करने के लिए। तो अब तो तय है कि वो 10 परसेंट लोग भी सत्रह तारीख को इंडियन नेशनल लोकदल पूरी party वहां आ जाएगी और सत्रह को इन्हें भी मीटिंग बुलाई, आप देख लेना दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, कौन कहाँ है और कौन कहाँ है।